नमस्कार दोस्तों, स्वाधत है आपका हमारे चैनल पर, जहां आज हम आपको ले चलेंगे भारत के दिल, सपनों के शहर मुंबई की ये खास यात्रा पर। मुंबई को आज सिर्फ भारत का ही नहीं, बलकि दुनिया के सबसे प्रसिद और विक्सिद शहरों में गिना जाता है। मुंबई को जोड़कर भूमी बनाई गई, जो आज का मुंबई शहर है, यहां का समविद्ध व्यापार और सामुद्रिक स्थिती ने इसे एक महत्वपूर्ण आर्थिक केंद्र बना दिया। लेकिन समय के साथ-साथ मुंबई की जनसंख्या बढ़ती गई और जगय की कमी होने लगे। इसी वज़यसे से इस शहर को एक ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत थी, जो बढ़ती जनसंख्या और जरूरतों को पूरा कर सके। मुंबई को एक आधुनेक और विश्वस्तरिय शहर बनाने के लिए कई बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट शुरू किये गए। आईए जानते हैं इन में से कुछ प्रमुख प्रोजेक्ट्स के बारे में मेट्रो प्रोजेक्ट मुंबई की भीडभार को कम करने और लोगों को आराम दायक, यात्रा प्रदान करने के उद्देश्य से लायक है। आज मेट्रो की कई लाइनों पर काम चल रहा है, इसमें मेट्रो लाइन दोवा, दोबे और मेट्रो साथ प्रमुख है। इसके तहट मुंबई के कई क्षेत्रों को मेट्रो सेवा से चूर कर यात्रा का समय घटाया जा रहा है। मुंबई से हमदाबाद तक का बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट भी मुंबई को आधनिक ट्रांस्पोर्टेशन के छेत्र में आगे बढ़ा रहा है। बुलेट ट्रेन से यात्रा का समय मात्र दो घंटे हो जाएगा। जो अरतमान में साथ घंटे लगते हैं यह न सिर्फ समय बचाएगा बलकि आर्थिक विकास को भी प्रोट सहन देगा। मुंबई कोस्टल रोड प्रोजेक्ट मुंबई के पश्चिमी तट पर बना एक बड़ा रोड निट्वर्क है चो यात्रायात में सुधात लाएगा। यह प्रोजेक्ट बांदरा से वरली तक के तटी एक शेत्र को कवर करेगा और सडकों पर भीड को कम करने के साथ साथ यात्रा के समय को। ति घटाएगा नभी मुंबई और मुंबई के बीच ट्रांस हारबर लिंक से एक नया संपर्क मार्ग बनेगा। यह एशिया का सबसे लंबा समुद्रे पुल होगा। इसके शुरू होने से नभी मुंबई से मुंबई आना और आसान हो जाएगा। और दोनों क्षेत्रों के बीच ट्राफिक भी कम होगा। मुंबई के यह सभी इंफ्रस्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स नकेवल लोगों की यत्रबो आसान बनाते हैं बलके आहतिक विकास में भी बहुत बहुत है। हालाके इस विकास की आत्रा में मुंबई को कई चुनौतियों का सामना भी करना पड़ा। बढ़ती जन्संख्या और भीर भार के चलते यहां पर प्रदूशन और कच्रे की समस्या भी बढ़ रही है। इसके अलावा स्लम एरिया में रहने बादे लोगों के लिए सुविधाओं की कमी एक बड़ी चुनौति है। इन्हें सुधारने के लिए मुंबई, मियनिसिबल कॉर्पोरेशन और अन्य सरकारी एजेंसियां लदातार काम कर रही है। कई योजनाओं के अंतरगत, स्वच्छता, चलप्रदाय और आवास की समस्याओं को दूर करने की कोशिश की जा रही है। मुंबई के विकास का यह सफर यही पर नहीं रुकता। भविश्य में मुंबई में कई और बड़े प्रोजेक्ट सानेवाने हैं जो इसे ओह, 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 इसके बनने से हवाई यातायाच में सुधार होगा और मुख्य एरपोर्ट पर दबाव भी कम होगा। मुंबई को स्मार्ट सिटी में बदलने की योजनाधी बनाई गई है। इसमें शेहर को डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर से जोडने, ट्रैफिक मेनेजमेंट सिस्टम को स्मार्ट बनाने और तचले के बहतर प्रबंधन पर जोर दिया दिया है। मुंबई के बाहरी इलाक इसे मुंबई ने समय के साथ खुद को बदलकर एक आधुनिक और विश्वस तरिये शहर का रूप ले दिया। मुंबई का यह सफर केवाल इंफ्रास्ट्रक्चर का ही नहीं, बलकि यहां के लोगों के होसले और मेहनत का भी है। यह शहर हमें सिखाता है कि चाहे कितनी भी कठनाईयां आए। अगर इरादा मजबूत हो तो सब कुछ मुम्किन है। अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। धन्यवाद।